सो हाय दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य राज और आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो के अंदर। दोस्तों आज के जो वीडियो है ये एब्सोल्युटली बिगनर्स के लिए है, जो लोग भी अभी यहाँ पे नया नया VN app को सीख रहे हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप VN app के अंदर आप स्लोमो वीडियो को आप कैसे बना सकते हो। क्योंकि दोस्तों VN app के अंदर स्लोमो वीडियो बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान और सिंपल है। और साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ जो कि मैंने यहाँ पे नोटिस किया अलग ऐप्स में और इस ऐप के अंदर कि इसमें दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा स्मूथली आप यहाँ पे अपना जो स्लोमो वीडियो है उसको आप बना सकते हो, क्योंकि दूसरे जो ऐप्स वगैरह हैं जैसे कि काइन मास्टर वगैरह, उसमें क्या होता है कि आपको एक कट लगाना होता है और उसके बाद दोस्तों आप उस पार्ट को यहाँ पे स्लो कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें आपको कट लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे होता क्या है कि आपकी जो वीडियो है वो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलता है। तो जल्दी से दोस्तों यहाँ पे हम बढ़ते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन की तरफ और जानते हैं कि कैसे आप यहाँ पे स्लोमो वीडियोस को बना सकते हो। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो अभी मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि सिंपली अपना जो VN app है उसको यहाँ पे ओपन कर लेना है और जो भी यहाँ पे आप वीडियो को एडिट करना चाहते हो उस वीडियो के ऊपर क्लिक करके आपको सिंपली उसको इंपोर्ट कर लेना है। आप सभी लोग को पता होगा कि कैसे यहाँ पे इंपोर्ट वगैरह करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे फिर से बताने वाला नहीं हूँ, ठीक है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आपको सिखा देता हूँ कि कैसे आप स्लोमो बना सकते हो। बाकी दोस्तों आप मेरे से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बना पाओगे, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। दोस्तों अब आपको करना क्या है दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे मेरा एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे वीडियो है, मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ क्योंकि मैं स्लोमो वगैरह उतना बनाता नहीं हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए यहाँ पे मेरा एक सिंपल सा वीडियो है जिसमें मैं यहाँ पे ड्राइविंग कर रहा हूँ। दोस्तों इसी में हम स्लोमो लगाना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे करना क्या है, दो तरीके। एक तो दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पे कट लगा के भी आप उसके अंदर स्लोमो को ऐड कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और बिना कट लगाए आप कैसे ऐड कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करके इसको कर लेना सेलेक्ट। अब सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एक स्पीड का आपको एक बटन देखने को मिलता है नीचे, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो एक स्पीड वाला बटन आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आपको सो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। अब ये क्या चीज़ है मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपना जो वीडियो है उसको आप स्लोमो ऐड कर पाओगे, ठीक है। तो सो ये रहा आपका प्ले पॉज बटन, जिसके ऊपर आप क्लिक करके आप प्ले या फिर पॉज वगैरह कर सकते हो, ठीक है। इस बटन के ऊपर आप अगर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आपका जो स्लोमो है वो यहाँ से एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। अगर इस वाले बटन के ऊपर क्लिक करो तो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा और प्ले पॉज जैसे कि मैंने आपको बता दिया। और जब आपका जो यहाँ पे स्लोमो कंप्लीट हो जाए उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली स्टिक वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो चार पांच आपको डॉट्स देखने को मिल रहा है, जिसको कि दोस्तों यहाँ पे आप ऐड या फिर रिमूव कर सकते हो। ये जैसे कि आप देख पा रहे हो ये आप मूव कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों अगर मान लीजिए आप यहाँ पे स्लोमो लगाना चाहते हो दोस्तों आप सिंपली यहाँ पे अपना जो ये है इसको आप यहाँ पे रख के आप यहाँ पे एक आपको एक आइकन देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करके आप एक और डॉट चाहो तो आप ऐड कर सकते हो, या फिर अगर आप फिर से अगर आप किसी डॉट के ऊपर रखते हो उसके बाद अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो दोस्तों वो चीज़ हट जाता है, ठीक है, अगर आप स्लोमो नहीं लगाना चाहते हो, ठीक है। दोस्तों मान लीजिए ये मेरा वीडियो है और मैं यहाँ से दोस्तों यहाँ से लेके मैं यहाँ तक अपनी जो वीडियो है उसको मैं फास्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। दोस्तों अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे मैं एक ये वाला जो ऑप्शन है उसको ला लूँगा, यानी कि ये वाला डॉट, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे होता क्या है कि अगर आप इसको ऊपर करोगे तो दोस्तों आपकी जो वीडियो है वो फास्ट हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ रहा है two point सिक्स सेवन एक्स, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप फास्ट कर सकते हो। अगर आप इसको नीचे की तरफ ले आओगे दोस्तों आपकी जो वीडियो वो स्लो हो जाएगी, ठीक है। ऊपर मतलब फास्ट, नीचे मतलब स्लो, ठीक है। दोस्तों इतना आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फास्ट करना चाहता हूँ तो इसीलिए मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर कर देता हूँ। और ऊपर करने के बाद दोस्तों अगर यहाँ पे मैं अपनी जो वीडियो है वो स्टार्टिंग से प्ले करूँ दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरी जो वीडियो है ये इस जगह पे थोड़ा सा फास्ट हो चुका है, ठीक है। यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक मेरी जो वीडियो है वो यहाँ पे फास्ट हो चुकी है, ठीक है। अब दोस्तों मान लीजिए कि मैं यहाँ से लेके यहाँ तक मैं अपनी जो वीडियो है उसको मैं स्लो करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे एक और नया डॉट जो है उसको मैं क्रिएट कर लूँगा और मैं इसको नीचे की तरफ ले आऊँगा, ठीक है। जितना आप नीचे करोगे उतना ज़्यादा आपकी जो वीडियो है वो यहाँ पे स्लो हो जाएगी। और एक चीज़ कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि आपको कट वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, जिसमें कि आपकी जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथली आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अगर यहाँ पे हम स्टार्ट से अपनी वीडियो को प्ले करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरी जो वीडियो है यहाँ पे फास्ट हो चुकी है, यहाँ पे नॉर्मल है और यहाँ पे दोस्तों मेरी जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा स्लो हो चुकी है, ठीक है। अगर यहाँ पे जितना ज़्यादा एफ पी एस पे अगर आप रिकॉर्ड करोगे उतना ज़्यादा आप अपनी जो वीडियो है उसको स्लो कर पाओगे। दोस्तों ये हो गया हमारा एक तरीका, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको सेव नहीं करेंगे बल्कि इसको मैं कट कर देता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ एक सिंपल सा तरीका जो कि मोस्टली काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं और ये वाला दोस्तों मुझे उतना अच्छा नहीं लगता जो मैंने आपको अब बताने वाला हूँ, लेकिन जो मैंने आपको अभी बताया है जिसमें आपको कट लगाने की ज़रूरत नहीं है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। दोस्तों दूसरा तरीका ये है कि आपको एक कट लगाना है और आपको एक दूसरा कट लगाना है, ठीक है। अब सो ये जो बीच वाला पार्ट है, मान लीजिए इसको मैं स्लो करना चाहता हूँ तो इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं स्पीड के अंदर जाके यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि सभी को दोस्तों यहाँ पे मैं नीचे ले आऊँगा, ठीक है। आप चाहो तो दोस्तों यहाँ पे इस चीज़ को आप रिमूव भी कर सकते हो, यानी कि मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए दोस्तों इसके स्पीड के अंदर आने के बाद इसको हम पहले स्टॉप कर लेंगे, उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर रख के सिंपली हम इन सभी को रिमूव कर देंगे, ठीक है। आपको दोस्तों सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग वाला और आखिरी वाला रिमूव नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली इसको नीचे ले आना है और आपकी जो इतना जो पार्ट है ये यहाँ पे स्लो हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। दोस्तों ये मुझे उतना अच्छा नहीं लगता क्योंकि इसमें कट लगाना पड़ता है और ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ भी नहीं होता है। तो पहला वाला जो तरीका है वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को आज का जो वीडियो था ये आप सभी लोग को हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।